नमो नमः। प्यारे बच्चों, संस्कृत पाठशाला में आप सभी का स्वागत है। आज की कक्षा में हम पढ़ेंगे वर्ण के बारे में और प्रत्याहार के बारे में। वर्ण क्या है? कई बार हमारी चर्चा होती है, हम भूल जाते हैं, पर वर्ण की चर्चा जब हम शिक्षा शुरू करते हैं, किसी भी भाषा को पढ़ना शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात आती है वर्ण की। एक बार फिर हम बात कर लेते हैं वर्ण किसे कहते हैं। वर्ण के बारे में कहा जाता है भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई यानी अ, आ या अंग्रेजी की बात करें ए, बी, सी, जहां से भाषा की शुरुआत होती है, किसी भी भाषा की सबसे छोटी इकाई, उसे हम वर्ण कहते हैं। पाणिनि ने वर्णमाला को चौदह सूत्रों में प्रस्तुत किया है। अगर हम संस्कृत की बात करें तो संस्कृत में पाणिनि, महर्षि पाणिनि जिन्हें व्याकरण का प्रथम आचार्य माना जाता है, उन्होंने पाणिनि अष्टाध्यायी में वर्णमाला को सत्रह सूत्रों के माध्यम से प्रस्तुत किया है। और परंपरा के अनुसार जैसा माना जाता है संस्कृत में कि महेश्वर ने यानी भगवान शिव ने अपने नृत्य की समाप्ति पर जो चौदह बार डमरू बजाया था, उससे ये चौदह ध्वनियां जिन्हें पाणिनि ने अष्टाध्यायी में सूत्र रूप में निरूपित किया है, निकली थी। तो भगवान शिव के डमरू से जो चौदह बार ध्वनियां निकली, उन्हीं को हम चौदह महेश्वर सूत्र कहते हैं। पहले इन सूत्रों को हम देख लेते हैं। ये सूत्र इस प्रकार हैं। एक, अयुण, अ ई उ। दूसरा रिलरिक, री और लरी। तीसरा एयों, ए ओ। चौथा एओच, ऐ औ। पांचवा हयवरट, ह य व र। छठा लन, ल। सातवां यमगणनम, य म ग ण न। आठवां जभ्य, ज भ्य। नौवां घड़घस, घ ढ ध। दसवां जबगड़दस, ज ब ग ड और द. ग्यारहवां खफ छठ चटत्व, ख फ छ ठ थ च ट त, खफ छठ चटत्व। बारहवां कप्य, क और प। तेरहवां शसर, श श स। और अंतिम है हल, ह। प्रत्येक सूत्र के अंत में हल वर्ण का प्रयोग प्रत्याहार बनाने के उद्देश्य से किया गया है। हल यानी व्यंजन, जैसे अयुण, अंत में ण हल वर्ण है। इन्हें प्रत्याहारों के अंतर्गत आने वाले वर्णों के साथ सम्मिलित नहीं किया जाता।
अब प्रत्याहार क्या है? प्रत्याहार की बात कर लेते हैं एक बार, क्योंकि प्रत्याहार संधि के लिए बड़ा ज़रूरी हमारे लिए रहता है, हमारे काम आते हैं और प्रत्याहार की जानकारी के बिना संधि पर काम कर पाना, संधि को समझ पाना बड़ा कठिन है। माहेश्वर सूत्रों के आधार पर विभिन्न प्रत्याहारों का निर्माण किया जा सकता है। प्रत्याहार दो वर्णों से बनता है, जैसे अच, इक, यण, अल, हल इत्यादि। इन प्रत्याहारों में आदि वर्ण से लेकर के अंतिम वर्ण के मध्य आने वाले सभी वर्णों की गणना की जाती है। प्रत्याहार के अंतर्गत आदि वर्ण तो परिगणित होता है, यानी गिना जाता है, लेकिन अंतिम वर्ण जो हल होता है, जो व्यंजन होता है, जो हलंत होता है, उसे हम छोड़ देते हैं। आपके समझने के लिए कुछ प्रत्याहार हम ले लेते हैं, जैसे अच। अच अच कहाँ से शुरू होता है? अयुण से। अयुण जो हमारा पहला प्रत्याहार सूत्र था, उससे शुरू होता है, जिसमें अ, ई, उ, री, ली, ए, ओ, ऐ, औ। यहाँ प्रत्याहार आदि वर्ण अ का परिगणन किया गया है, पर अंतिम च को छोड़ दिया गया है। और ये अयुण से एओच तक जो हमारे प्रत्याहार थे, जो हमारे सूत्र थे, प्रत्याहार सूत्र, महेश्वर सूत्र, उसके मध्य जो वर्ण आए उनको हमने ले लिया। जैसे अच यहाँ से शुरू हुआ और यहाँ पर समाप्त हुआ। इसके बाद ये जो वर्ण, ये अ, ई, उ, री, ली, ए, ओ और ऐ, औ, ये जो वर्ण इसके बीच में आए, उन सब का जो वर्णन है, उन सब की जो बात है, वो हमने किसमें मानी? अच प्रत्याहार में। वो सारा क्या हो गया? अच, क्योंकि वो अ से शुरू हुआ और च पर समाप्त हुआ, तो ये क्या हो गया? अच प्रत्याहार। इसी तरह से अगर हम बात करें अ और ट की, यानी अट प्रत्याहार की, किसकी बात करेंगे? अट प्रत्याहार की। तो अट प्रत्याहार में क्या होगा? अ, ई, उ, री, ली, ए, ओ, ए, ऐ, औ, ह, य, व, र, ये भी उसमें शामिल हो जाएँगे। अगर हम बात करें अश, हम बात करें अश की तो अ और श के बीच में जितने वर्ण आएँगे, अ और श के बीच में जितने वर्ण आएँगे, वे सारे अश प्रत्याहार का हिस्सा होंगे। मुझे लगता है आपकी बात समझ में आ गई होगी। इसी तरह से हल, पाँचवें सूत्र के प्रथम वर्ण ह से लेकर के चौदहवें सूत्र के अंतिम वर्ण ल के मध्य आने वाले सभी वर्ण, पाँचवें सूत्र के प्रथम वर्ण यानी ह हैव्रट से लेकर के और चौदहवें सूत्र के अंतिम हल ल के बीच में आने वाले सभी वर्ण ह, य, व, र, ल, य, म, ग, ण, न, झ, भ, घ, ढ, ध, ज, ब, ग, ड़, द, ख, फ, छ, ठ, थ, च, ट, त, क, प, श श और स। ये सारे सूत्र जो पाँचवें सूत्र से लेकर के चौदहवें सूत्र के बीच के जो वर्ण हैं, वो सारे हल प्रत्याहार में गिने जाते हैं। इसी तरह से इक प्रथम सूत्र से लेकर के प्रथम सूत्र के दूसरे वर्ण से लेकर के, यानी ई से लेकर के और दूसरे सूत्र के अंतिम क तक, यानी जो भी वर्ण पहले सूत्र के ई वर्ण से लेकर के और दूसरे सूत्र के क के बीच में आएँगे, यानी ई, उ, री और री, वो सारे इक होंगे। अक का मैंने बताया भी था आपको अभी थोड़ी देर पहले पहले सूत्र के प्रथम वर्ण से लेकर के और दूसरे सूत्र के अंतिम वर्ण यानी क के बीच में अ, ई, उ, री, री। इसी तरह से झल, अष्टम सूत्र के प्रथम वर्ण से लेकर के झ से लेकर के और चौदहवें सूत्र के अंत तक जो भी मध्य में वर्ण आएँगे वो झल कहलाते हैं, झल प्रत्याहार में आते हैं। जैसे झ, भ, घ, ढ, ध, ज, ब, ग, ड, द, ख, फ, छ, ठ, थ, च, ट, त, प प, क, श श, स, ह। तो ये सारे वर्ण किसमें हो गए? जल प्रत्याहार में। इसी तरह से इको यणची की बात हम करेंगे यण संधि में, यण स्वर संधि में, तो इक का प्रत्याहार की बात हमने की। अब यण प्रत्याहार में क्या होगा? पाँचवें सूत्र के द्वितीय वर्ण से यानी य से लेकर के छठे सूत्र के अंतिम ण के मध्य, यानी य और ण के मध्य आने वाले जितने भी वर्ण हैं वो इसमें गिने जाते हैं, य, व, र और ल।
और संधि के नियम, जैसा मैं बता रहा हूँ आपको कि संधि के नियमों को समझने के लिए प्रत्याहार बहुत ज़रूरी है। इसलिए जो प्रत्याहार सूत्र अभी चौदह हमने पढ़े, इनको आप अच्छी तरह से समझ लें, जान लें और प्रत्याहार बनाना सीख लें तो उससे आपको संधि को समझने में आसानी रहेगी।